Hey guys, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग इंडिया के सारे लीडिंग न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि कल जो अपनी क्लास है वो नहीं हो पाई थी, तो कल वाली क्लास को मैं आज कवर करवा रहा हूँ, यानी कि आ, जो फर्स्ट ऑफ जनवरी का जो आपका न्यूज़पेपर था उसको हम लोग आज है जो कि कवर कर रहे हैं। संडे और मंडे दोनों का न्यूज़पेपर हम लोग मंडे को कवर करते हैं, तो आज की क्लास और कल सुबह का न्यूज़पेपर जो है वो दोनों हम लोग जो है कल सुबह कवर कर लेंगे आठ बजे वाले सेशन के अंदर, ठीक है गाइज। और आज जो हम लोग कवर करने वाले हैं वो कल वाला न्यूज़पेपर कवर करने वाले हैं, क्योंकि कल अपनी क्लास नहीं हो पाई थी, कल फर्स्ट ऑफ जनवरी थी। वंस अगेन उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का जो है दो हज़ार बाईस बहुत बहुत अच्छा जाएगा और आप लोगों के जो सपने हैं वो पूरे होंगे। And once again I wish you a very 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 happy new year guys. उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने जो भी गलतियां पिछले साल करी है आप उनको इस बार रिपीट नहीं करेंगे और बेहतर से बेहतर इंसान है जो कि बनने की कोशिश करेंगे। जो गलतियां हमारे में होती है एक्सेप्ट करिए, उनको इंप्रूव करिए, that is known as the improvisation. और चाहे वो अपनी प्रिपरेशन हो, चाहे हमारी लाइफ हो, चाहे फिर वो रिलेशनशिप हो, किसी भी चीज़ को लेकर, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आ, मैंने आपको बताया ना फर्स्ट ऑफ जनवरी का जो न्यूज़पेपर है वो हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। Happy new year everyone, happy new year. All right, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले तो ये सारे के सारे आपके इंपॉर्टेंट दोस्तों ये आपके एग्जाम है। अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इस सेशन को रेगुलर है जो कि देख सकते हैं। आ, सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन की बात करेंगे, आज के कोट ऑफ द डे, उसके बाद में सारे न्यूज़पेपर, आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, फन फैक्ट, कुछ पांच वोकैबुलरी अपने द हिंदू के और आज के कुछ सवाल है जो कि हम लोग कवर करेंगे। सबसे पहले कल के क्वेश्चन के बारे में बात करें तो मैंने आपसे बोला था कि दो लाख पीओएस कार्ड मशीन किसने इंस्टॉल करी है, तो आपका आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका एक्सिस bank सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आगे बात करते हैं एनएससी, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, जो कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पे बनाई गई थी, इसको बनाया गया था नाइनटीन नाइंटी एट के अंदर। अभी recently director general forest and special secretary कौन बनाए गए हैं, उनका नाम है सीपी गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन था armed force special power act AFSPA जो है वो कहां पे नहीं लगाया गया है, तो यहां पे आपको हिमाचल प्रदेश नजर आ रहा होगा, डी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है डिप्टी एनएसए कौन अपॉइंट करे गए हैं, तो ये हमारे विवेक मिश्री जी को अपॉइंट है जो कि किया गया है। देखो आज संडे है, वैसे तो सुबह पांच बजे वाली क्लास भी नहीं होती है, साढ़े सात वाली क्लास भी नहीं होती है और आठ वाली क्लास भी नहीं होती है, ठीक है। लेकिन तीन दिन का न्यूज़पेपर है जो कि यहाँ पे एक साथ इकट्ठा हो जाता, सैटरडे का, संडे का और मंडे का, और अपनी हालत खराब हो जाती कल एक दिन में तीन तीन न्यूज़पेपर कवर करने में। इसीलिए मैंने कल वाली जो न्यूज़पेपर है उसको मैं आज कवर करवा रहा हूँ, बाकी संडे के अंदर कुछ ज्यादा होता नहीं है, संडे मंडे हम लोग कल कवर कर लेंगे। बाकी ये दोनों क्लासेस जो है वो आपकी कल से रेगुलर होगी वापस से।
ठीक है, कल मंडे है ना, तो मंडे को ये दोनों क्लासेस आपको मिल जाएगी। चलिए, इसके अलावा अगर आपको इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करनी हो तो आप बी एच यू टेन या फिर Bhunesh ten referral code use कर सकते हैं। गाइस 22% ऑफ है जो कि आपको मिल रहा है फर्स्ट से थर्ड जनवरी के बीच में। समझ गए मेरी बात? फर्स्ट से थर्ड जनवरी के बीच में, मतलब दो तीन दिन के लिए आपको 20-22% ऑफ मिल रहा है, तो ज्वाइन कर लेना, बी एच यू टेन लगा देना। फिफ्थ ऑफ पांच तारीख से स्टैटिक जीके का कोर्स है जो कि लॉन्च हो रहा है। इसके अलावा मैथ का, इंग्लिश का, सारे कोर्सेज हैं, साइंस के, रीजनिंग के, सारे लॉन्च हो रहे हैं, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल यहाँ पे सिलेक्ट करना है अपना, ssc है जो भी है, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है। ठीक है स्पेशल क्लास की बात करें तो आज स्पेशल क्लास संडे है तो मैंने सुबह 9 बजे है जो कि रखी है, तो अभी ये क्लास के बाद में आप स्पेशल क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे 7:30 बजे वाला जो अपनी क्लास थी ना उसके क्विज है जो कि हम लोग कवर करेंगे। और फिफ्थ जनवरी से सुबह 10 बजे स्टैटिक जीके का कोर्स लॉन्च हो रहा है, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरे अलावा शिप्रा मैम का, साहिल सर का, दीपक सर का, रीजनिंग, साइंस सारे कोर्सेज लॉन्च हो रहे हैं और आपको 3 जनवरी तक यहाँ पे ऑफरिंग भी मिल जाएगी, ज्यादा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसके अलावा एक बच्चे की एजुकेशन आप न्यू ईयर के ऊपर smile for society dot O R G की वेबसाइट पर जाके हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और एक बच्चे का एजुकेशन दे सकते हैं। चलिए, आज का कोट ऑफ द डे है दोस्तों, trust the timing of your life. तो एक बहुत अच्छी बात है जो कि यहाँ पे बोली गई है। अक्सर हम लोग बात करते हैं पेशेंस की दोस्तों, तो पेशेंस होता क्या है? हम लोग पेशेंस का मतलब ये नहीं होता कि हम लोग किसी चीज का वेट करते रहें, चलो ठीक है आज नहीं तो कल मिल जाएगा, कल नहीं तो परसों मिल जाएगा। पेशेंस का मतलब होता है अगर आप लाइफ में कोई भी काम कर रहे हैं, कितनी मेहनत कर रहे हैं, हो सकता है उसमें रिजल्ट आए या नहीं आए, आपका एटीट्यूड जो है, आपकी जो खुशी है, आपकी जो हैप्पीनेस है, आपका जो मोटिवेशन है, वो जो है उस टाइम तक बना रहे। That is known as the patience. Patience का मतलब ये नहीं होता कि आप 3 साल तक वेट कर रहे हो, बहुत परेशान हो, बहुत दुखी हो, लोगों से लड़ रहे हो, एग्जाम क्रैक नहीं हो रहा, करियर नहीं बन रहा, फिर आप बोल रहे हो देखो मैंने इतना पेशेंस रखा है ना, इसको पेशेंस नहीं बोलते हैं। पेशेंस होता है जब आप खुशी खुशी जो है किसी चीज में अपना टाइम स्पेंड करते हो, बहुत फुल मेहनत के साथ में, लेकिन ये बिलीव करते हो कि एक दिन अपना जरूर आएगा। ठीक है गाइस, तो आपको हमेशा जो है वो ट्रस्ट करना चाहिए टाइमिंग ऑफ योर लाइफ। किसी के कोई मोमेंट बहुत जल्दी आता है, किसी का लेट आता है, किसी का थोड़ा और लेट आता है, लेकिन आता जरूर है जो मेहनत करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं कल के फर्स्ट ऑफ जनवरी के न्यूज़पेपर की। दोस्तों 2022 का फर्स्ट ऑफ जनवरी का न्यूज़पेपर है, जहां पे सबसे पहले रिपोर्ट आ चुकी है दोस्तों। हमारे बिपिन रावत जी जो प्लेन क्रैश, क्रैश हुआ था ना हेलीकॉप्टर, उसके बारे में बताया गया है। जीएसटी काउंसिल ने बोल दिया है कि वो टेक्सटाइल के ऊपर रेट को इंक्रीज नहीं करेगी। पहले 5% से इसको 12% करने की बात करी जा रही थी, वैसे हालत खराब थे तो इसको 5 पे ही रखा गया है। दिल्ली के रेसिडेंट डॉक्टर्स ने दोस्तों अपनी स्ट्राइक, जो 2 वीक की स्ट्राइक थी, जिसमें आपको मालूम है पुलिस वालों ने बहुत जूते भी मारे थे, अभी बहुत ज्यादा नाटक हो गए थे, बहुत बड़ा, काफी बड़ा प्रोटेस्ट है जो कि हो गया था। तो ये जो है डॉक्टर ने स्ट्राइक कॉल ऑफ कर दी, क्योंकि सरकार ने बोल दिया है कि हम लोग 6 जनवरी तक सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिपोर्ट है जो कि पब्लिश कर, मतलब दे देंगे, और जल्दी नीट पीजी का रिजल्ट है जो कि दे देंगे। बच्चों की डिमांड जो थी वो बहुत ही जायज थी, एक साल खराब होने वाला है, उनके नीट पीजी की अभी तक काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर मैटर था, दो दिन के अंदर जो है वो सरकार जवाब दे सकती थी, लेकिन उस काम के अंदर सरकार ने पूरा एक महीना लगा दिया, उसके बाद में भी होल्ड पे छोड़ दिया। तो यहाँ पे बच्चों ने प्रोटेस्ट किया, तब जाके यहाँ पे हेल्थ मिनिस्टर ने बोला है कि हम लोग सुप्रीम कोर्ट को जो रिपोर्ट है वो 6 जनवरी तक दे देंगे और उसके बाद में रिजल्ट दे देंगे, है ना। चलिए इसके अलावा यहाँ पे बात करें तो ओमिक्रॉन के सर्ज में सर्च को लेकर बताया गया, लैब्स को लेकर यहाँ पे एफसीआरए के जो लाइसेंस है, जो रजिस्ट्रेशन है, मतलब उनको तीन महीने के लिए एक्सटेंशन है जो कि कर दिया गया है। फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट आपको मालूम है, जिसमें फॉरेन डोनर है जो कि इंडियन एनजीओ को पैसा देते हैं, तो उसमें तीन महीने का एक्सटेंशन है जो कि दे दिया है। वैसे तो इकतीस दिसंबर था रिन्यू करवाने का, लेकिन तीन महीने अभी अलाउ कर दिया गया है। ठीक है गाइस, ये पूरा का पूरा आपका पेपर है जिसमें हम लोग बात करेंगे सबसे पहले इस वाली न्यूज की। तो tri service inquiry, tri service inquiry है जो कि अभी रिसेंटली ऑर्डर करी गई थी जब क्रैश हुआ था इंडियन एयरफोर्स का हेलीकॉप्टर, जिसके अंदर हमारे जो सीडीएस थे दोस्तों बिपिन रावत जी और साथ में उनके स्टाफ था, काफी सारे लोग थे, मतलब तो बारह लोग और थे, उनकी वाइफ के, उनकी वाइफ बिपिन रावत जी और बारह लोग और थे जो कि एक क्रैश हो गया था। तो उसको लेकर यहाँ पे लीगल रिव्यू लिया गया, रिपोर्ट सबमिट करवाई गई है यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा, जिसके अंदर दस से पंद्रह दिन का टाइम दिया गया था और फाइनली रिपोर्ट यहाँ पे आ गई और एक्सपर्ट ने बोल दिया कि जो हुआ था वो डी डिसओरिएंटेशन जो हुआ था क्रू का, पुअर वेदर की वजह से ये क्रैश है जो कि देखने को मिला। ठीक है गाइस, इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो नीलगिरी हिल्स के अंदर जो है ये क्रैश है जो कि देखने को मिला था और हेलीकॉप्टर फुल सर्विसेबल था, बढ़िया कंडीशन में था, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन डिसओरिएंटेशन हुआ प्योर पुअर वेदर की वजह से। तो पुअर वेदर होने की वजह से जो वैली थी ना उसमें बीच में दिखा नहीं और वो दीवार पे जा भिड़ा। ओके, तो M one seventeen V five था ये, है ना। तो आधे घंटे बाद ही टेक ऑफ करने के बाद में एयर ट्रैफिक कंट्रोल से जो है वो संपर्क है जो कि टूट गया था। तो यही चीजें जो कि यहाँ पे बताई गई है। ठीक है, तो फॉल्टी सिचुएशनल अवेयरनेस और की वजह से क्या हो गया, एयरक्राफ्ट स्ट्राइक कर गया टेरेन के ऊपर। ठीक है, तो ये कुछ ऐसे इमेजेस देखने को मिली थी। तो ये पूरी जानकारी है जो कि यहाँ पे दी गई है। आगे बात करते हैं जो कि पेज नंबर 11। पेज नंबर 11 की बात करें तो हमारे लिए दोस्तों एक अच्छी न्यूज जो है वो 2022 के अंदर, वो इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, यहाँ पे ओपेरा हाउस है सिडनी के अंदर, यहाँ पे एक आइकॉनिक बहुत बड़ी काफी फेमस बिल्डिंग है, हार्बर ब्रिज बोलते हैं इसको। यहाँ पे न्यू ईयर सेलिब्रेट किया जाता है और दुनिया की सबसे बड़ी आतिशबाजी है जो कि यहाँ पे करी जाती है। लेकिन क्यों करी जाती है, मतलब ये लॉजिक समझ नहीं आता, मतलब कि बिन बात इतने सारे फटाके, मतलब ठीक है न्यू ईयर आ गया अच्छी बात है, मतलब ठीक है गले मिल लो, हाय हेलो कर लो, पार्टी कर लो, जो करना है कर लो, मतलब लेकिन इतने फटाके फोड़ के पॉल्यूशन करने का कोई लॉजिक बनता नहीं है वैसे। चलो ठीक है, जो भी है।
यहाँ पे बात हो गई और वही है यूएसए और रशिया के बीच में यूक्रेन को लेकर चल ही रहा है, कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं। यहाँ पे देखो एक अच्छी न्यूज यही है, देखो आपको मालूम है सेकंड जब वेव आई थी तो डेल्टा वेरिएंट था, है ना, और उस टाइम पे बहुत डेथ हुई थी क्योंकि डेल्टा वेरिएंट बहुत ही ज्यादा डेंजरस था। अभी क्या हो गया कि जो नया ओमिक्रॉन आया ना उसने डेल्टा को रिप्लेस कर दिया है। डेल्टा बहुत ही डेडली था लेकिन ओमिक्रॉन डेडली नहीं है, सवियरिटी भी बहुत कम है, हॉस्पिटलाइजेशन भी बहुत कम है। साउथ अफ्रीका का ये कहना है कि ओमिक्रॉन की जो वेव थी ना उसका पीक साउथ अफ्रीका में आ चुका है, ना तो कोई डेथ में इजाफा हुआ है ना कोई हॉस्पिटलाइजेशन में इजाफा हुआ है। ओमिक्रॉन की अच्छी बात ये, बुरी बात यह कि बहुत तेजी से फैलता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि इसमें हॉस्पिटलाइजेशन नहीं है, लोगों की तकलीफ ज्यादा नहीं होती है। दोनों डोज जिनके लगे हुए ना उनके भी हो जाता है लेकिन ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। ठीक है गाइस, साउथ अफ्रीका के अंदर इन्होंने बताया कि लास्ट मंथ के अंदर बहुत ज्यादा केसेस देखने को मिले थे, पीक आ चुका है लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन और डेथ के जो है वो रेशियो नहीं बढ़ा, ये बहुत अच्छी बात है। कभी भी लॉकडाउन तब लगता है तब आपके हॉस्पिटल में बहुत सारे लोग आने लग जाते हैं, आपका हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पूरी तरीके से कोलैप्स हो जाता है, आप और लोगों को केटर नहीं कर पाते हो, उस कंडीशन में लॉकडाउन है जो कि लगाई जाती है। समझ गए मेरी बात? ऐसे लॉकडाउन नहीं लगाया जाता कि केसेस बढ़ गए लॉकडाउन लगा दो। जब हॉस्पिटल के ऊपर प्रेशर बढ़ता है तब जो है लोगों को घर से बाहर निकलने के लिए मना किया जाता है, लॉकडाउन होता है। ठीक है, तो ये एक अच्छी बात है। होपफुली आने वाले दिनों के अंदर जो है वो लॉकडाउन वाली कंडीशन ना देखने को मिले, क्योंकि हॉस्पिटलाइजेशन के हॉस्पिटल के ऊपर लोड नहीं मिलेगा तो आ, होने के भी चांसेस कम है। आगे बात करें पेज नंबर तेरह के दोस्तों, तो यहाँ पे अंडर 19 एशिया कप के बारे में बात करेंगे। चलिए, तो यहाँ पे इंडिया ने दोस्तों अंडर 19 एशिया कप टाइटल है जो कि जीत लिया, श्रीलंका को हरा दिया। बहुत ही इंटरेस्टिंग टूर्नामेंट है ये, मतलब 1989 में इसकी शुरुआत करी गई। ये टूर्नामेंट 9 बार हुआ है, 9 में से 8 बार इस टूर्नामेंट को इंडिया ने जीता है और एक बार जो जीता है वो किसने, अफगानिस्तान ने जीता है। समझ गए? ये देखिए 8 बार इंडिया, करंट चैंपियन भी इंडिया है और 50 ओवर का मैच होता है वनडे इंटरनेशनल, लेटेस्ट एडिशन 2021 में, अगला 2023 में होगा और 89 के अंदर इसकी शुरुआत है जो कि करी गई थी। ठीक है गाइस, 89 में सबसे पहले बांग्लादेश में करवाए गए। आप देख सकते हैं सारे इंडिया ही विनर है यहाँ पे, बस एक अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को हरा के 2017 के अंदर मलेशिया में टूर्नामेंट को जीत लिया। होस्ट की बात करें तो हमने इसको एक ही बार भी होस्ट नहीं किया आज तक। यूएई के अंदर अभी रिसेंटली 2021 का जो हुआ है वो यूएई के अंदर हुआ है। ठीक है, तो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में मैच जो कि हुआ था, श्रीलंका को हमने यहाँ पे हराया। आगे बात करें इंडियन एक्सप्रेस के बारे में दोस्तों, तो यहाँ पे आ, ये तो ओमिक्रॉन के देखो एम्स के जो चीफ है ना उनके द्वारा भी ये बात बोली गई है कि जो इसके इफेक्ट है वो बहुत ही माइल्ड माइल्ड है और पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है, बस अगर हो जाए तो थोड़ा सा आइसोलेट हो जाओ ताकि और किसी के ना हो, बाकी कुछ ज्यादा चीज की जरूरत नहीं है। यहाँ पे रिपब्लिक डे के रिहर्सल के बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे इस वाले न्यूज के इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो कि चाइना पाकिस्तान बॉर्डर के ऊपर एस चार सौ यूनिट है जो कि हमने लगाई है, इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे एक और पी जैन, पहले पीयूष जैन के ऊपर रेड पड़ी थी यूपी के अंदर, आपको मालूम है डेढ़ सौ करोड़ दोस्तों कैश है जो कि मिला था। मतलब इतना पैसा कैश को कैसे रख सकता है यार, मतलब डेढ़ सौ करोड़ का कैश, और डेढ़ सौ करोड़ रुपए है भी, मतलब तो भी कम से कम टैक्स देके प्रॉपर तरीके से डेढ़ सौ करोड़ रुपए का कैश है जो कि मिला। उसके बाद में एक और पी जैन के ऊपर अभी रेड मारी गई है जो कि एमएलसी है, सपा पार्टी से। <laughs> ओके, और ऐसा भी बोला जा रहा है कि पिछली बार गलती से रेड मार दी थी पी जैन, दूसरे वाले पी जैन में मारनी थी, दूसरे पे मार दी सीबीआई ने। तो ऐसा ऐसे ठीक है, कोई उसके कोई ठोस एविडेंसेस नहीं है इस बात के, लेकिन दोनों पी जैन एक साथ एक एक करके दोनों के ऊपर रेड पड़ी है, इसलिए बताया जा रहा है। ठीक है, चलो, तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो है यहाँ पे। हाँ, एक न्यूज ये भी इंपॉर्टेंट है कि फर्स्ट स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जो है दोस्तों उत्तर प्रदेश की 700 करोड़ के अंदर 90 एकड़ के अंदर दोस्तों यहाँ पे मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है जो कि मेरठ में बनाई जा रही है। मोदी जी इसका इनॉग्रेट करेंगे। ठीक है, अब मैं स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के बारे में बात करूं तो रिसेंटली दोस्तों एक बिल भी आया था 2021 के अंदर ही, जिसको बोलते हैं स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बिल। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा 2018 में लाया गया था और अभी रिसेंटली बिहार के द्वारा लाया गया था। तो बिहार की लेजिस्लेटिव असेंबली ने इसको पास किया था और बोला था कि राजगीर के अंदर हम लोग क्या करेंगे, नालंदा के अंदर हेडक्वार्टर बनाएंगे स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का और स्पोर्ट्स एकेडमी यूनिवर्सिटी भी यहाँ पे बनाएंगे। आपको मालूम है कई सारे राज्यों के अंदर जो है इसके बारे में बातचीत हो चुकी है। मणिपुर पहला ऐसा राज्य था जहां पे स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी सेटअप करने की बोला गया 2018 के अंदर, समझ गए। अभी टोटल मिला के छह राज्य ऐसे हैं जहां पर स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का आ, बात हो चुकी है। इनफैक्ट अगर मैं बात करूं तो यूपी की बात करें तो यूपी सातवां राज्य है जिसने घोषणा करी है। हालांकि किसी भी राज्य के अंदर कोई ठोस इसके ऊपर काम नहीं हुए हैं, ऑनेस्टली बात करें, लेकिन अनाउंसमेंट सबके द्वारा हुआ है। जैसे कि गुजरात है, पंजाब, आसाम, तमिलनाडु, राजस्थान, उसके अलावा मणिपुर मैंने आपको बता ही दिया है, तो इनफैक्ट सात बिहार हो गया और यूपी हो गया। तो ऐसे कई सारे राज्यों के अंदर है जो कि बोल दिया गया है। यहाँ पे वन थर्ड जो भी सीट होगी वो महिलाओं के लिए होगी यूनिवर्सिटी में, ये भी बिहार वाले बिल के अंदर है जो कि डाला गया था। फर्स्ट स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी मणिपुर में सेटअप करने की बात है जो कि करी गई थी। ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं। Happy new year everyone, happy new year. एक बार वीडियो को शेयर कर देना अगर आपने शेयर नहीं किया तो व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सब जगह पे। और गाइज अगर आपको प्लस कोर्स लेना है तो आज या कल में ले लेना है, एक से लेकर तीन जनवरी आपको शायद 22% डिस्काउंट मिल रहा है शायद मेरे ख्याल से, एक बार देख लेना, I don't know, ऐसा ही है। ठीक है, रेफरल कोड आपके पास में है तो आपको थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा। चलिए, तो चाइना और पाकिस्तान बॉर्डर आपको मालूम है दोस्तों, दोनों ही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने चाइना की बॉर्डर के पास में लद्दाख के अंदर पहले एस चार सौ जो हमारा डिफेंस सिस्टम है जो कि हमने रशिया से लिया है बिलियंस ऑफ डॉलर में, वो हमने डिप्लॉय कर दिया था। अभी हमने पाकिस्तान के लिए हमने क्या किया है, पंजाब बॉर्डर है दोस्तों, वहां पर है जो कि डिप्लॉय किया है पंजाब बॉर्डर के ऊपर। ठीक है गाइस, और आपको मालूम है बहुत ही अमेजिंग सिस्टम है, 400 किलोमीटर दूर पहले ही भांप लेता है कि क्या आपके बॉर्डर के अंदर आने वाला है, कौन सी मिसाइल, कौन सा कौन सी प्रॉब्लम आने वाली है, तो पहले से जो है ये क्या कर लेता है, उसको डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी है इसके अंदर। 400 किलोमीटर अवे जो है ये न्यूट्रलाइज है जो कि किसी भी वेपन को कर देगा। ओके, पांच स्क्वाड्रन है जो कि हमने बनाने के लिए 2018 में बोला था, और जिसके अंदर वर्ल्ड का one of the most advance system है जो कि एस चार सौ को माना जाता है प्रोटेक्ट करने के लिए, एयर डिफेंस के लिए, ठीक है। क्रूज मिसाइल हो गई, मिसाइल हो गई, रॉकेट्स हो गए, एयरक्राफ्ट हो गए, सबसे मतलब ये डिफेंस है जो कि अवेलेबल करवाता है। ओके गाइज, तो पंजाब बॉर्डर हो गई और एक लद्दाख हो गई, दो जगह पे जो है इसको करवाया गया है। आप देख सकते हैं वैसे ये वीडियो कहाँ गया, वीडियो वीडियो था वैसे यहाँ पे आप लोगों के लिए, ठीक है, बहुत ही अमेजिंग है। इसी तरीके का एक और प्रोजेक्ट इसराइल के पास में भी है। इसराइल वाले को तो आप सभी लोगों ने देखा भी होगा, मैंने वीडियोस भी दिखाए थे लास्ट टाइम आप लोगों को, ठीक है, जिसके अंदर मैंने बताया था कि किस तरीके से आयरन डोम प्रोजेक्ट है जो कि डिफेंस करने का काम करता है इसराइल का। तो कुछ ये भी उसी प्रकार का है। पहले एक रडार होता है जो कि डिटेक्ट करता है कि कौन सा वेपन है जो कि आपके ऊपर है, आपके बॉर्डर के अंदर आ रहा है। उसके बाद में जैसे ही रडार डिटेक्ट करता है उसके द्वारा सिग्नल जाता है मिसाइल सिस्टम को, और ये मिसाइल सिस्टम है जो कि एक्टिवेट होती है और उस टारगेट के ऊपर है जो कि जाती है। ओके, मल्टीपल टारगेट से जो कि ये हिट कर सकता है, मल्टीपल टारगेट से, इस तरीके से ये डिफेंस सिस्टम मल्टीपल टारगेट्स को जो है वो हिट करता है, ठीक है। बहुत ही अमेजिंग सिस्टम है। चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। यह है जो कि है दुनिया का वर्ल्ड का हाईएस्ट रोड है जो कि दोस्तों हमारे द्वारा रिसेंटली बनाई गई है, उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं bridge on the world highest road and significance. तो अगर आप दोस्तों लद्दाख देखोगे अपना और ये इस वाले एरिया में जाओगे तो यहाँ पे हमने दोस्तों क्या किया है कि चिशुम और एक डेमचौक नाम की जगह है, दोनों के बीच में उमिंगला नाम का एक पास बनाया और उसके ऊपर हमने ब्रिज भी बनाया है। और ये वर्ल्ड के हाईएस्ट मोटरेबल रोड है, 19,000 फीट वाले एरिया के ऊपर है जो कि इसको बनाया गया है। समझ गए। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने 27 प्रोजेक्ट है जो कि बीआरओ के द्वारा बनाए गए, जिसमें 24 तो ब्रिज बनाए गए हैं और 3 रोड बनाई गई है। और वर्ल्ड का हाईएस्ट मोटरेबल रोड जो है दोस्तों उसके एलिवेशन के ऊपर भी इस ब्रिज को बनाया गया है। आज के टाइम पे जो उमिंगला है ना, ये दोस्तों वर्ल्ड का हाईएस्ट मोटरेबल रोड है। बावन किलोमीटर का एक रोड स्ट्रक्चर साउथ लद्दाख वाले एरिया के अंदर हमने बनाया 19,000 फीट के ऊपर। Okay, Guinness book of world record के द्वारा इसको हाईएस्ट मोटरेबल रोड भी अभी रिकॉग्नाइज किया गया है। इससे पहले जो था वो 18,953 मीटर के ऊपर था, जो कि था आपके कहां पे, बोलीविया के अंदर, है ना।
उससे पहले हमारा खरदुंगला पास हुआ करता था, पहले खरदुंगला पास था, फिर बोलीविया वाला बना, उसके बाद में उमिंगला वापस है जो कि हमने बनाया है। माइनस चालीस डिग्री टेम्परेचर यहाँ पे रहता है, मतलब उसके बाद में भी हमारे बीआरओ ने काम किया है, बहुत ही अमेजिंग काम है, मतलब जो कि बॉर्डर के रोड साइड के ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में बीआरओ करता है। ओके, इसके अलावा अगर आप माउंट एवरेस्ट का बेस कैंप देखोगे ना नेपाल में, तो वो भी सत्रह साढ़े सत्रह हजार मीटर की हाइट के ऊपर है, तो उससे भी ज्यादा है। सियाचिन का बेस कैंप देखोगे उससे भी ज्यादा हाइट के ऊपर है जो कि इसको बनाया गया है, समझ गए। तो काफी अमेजिंग है जो कि यहाँ पे काम किया गया। दो हजार सत्रह से प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था। हिमांक करके एक प्रोजेक्ट है जो कि हमारे बीआरओ है जो कि बनाता है लद्दाख वाले एरिया के अंदर, प्रोजेक्ट हिमांक बोलते हैं इसको, ठीक है। तो इसको सत्रह के अंदर कंप्लीट किया गया था और काफी सारे रोड स्ट्रक्चर है जो कि बनाए गए हैं, ठीक है गाइस। तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की रोड है ये उमिंगला जिसके बारे में बात कर रहे हैं, ये देख सकते हो आप उन्नीस हजार, okay, highest motorable pass in the world, तो ये सबसे बड़ा पास है जो कि बनाया गया है। इसके अलावा आप पहले अगर आप देखोगे तो ये देखिए हिमांक प्रोजेक्ट है, ओके। तो ये मेरी फोटो है दो हज़ार शायद तेरह चौदह के आसपास की है। तो world highest motorable road in the world, ये खरदुंगला पास वाली है जो कि हुआ करती थी, ठीक है गाइस। चलो आगे बात करते हैं जनसत्ता की। तो जनसत्ता के अंदर जो बताया गया है बाईस मई के बाद सबसे अधिक मामले हैं जो कि कोविड कोविड के दिल्ली के अंदर आए हैं और ये सपा विधा पार्षद और कई कारोबारियों के यहाँ पे छापे पड़े। इसके अलावा कुछ खास इसके अंदर इंपॉर्टेंट नहीं है। ये वाली न्यूज इंपॉर्टेंट है। रेलवे बोर्ड के नए चेयरपर्सन है जो कि बन गए हैं वी के त्रिपाठी जी को दोस्तों रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष है जो कि नियुक्त किया गया है। ओके, ध्यान रखिएगा रेलवे के अंडर में ही आता है बोर्ड। उन्नीस सौ पाँच में मिनिस्ट्री की शुरुआत हुई, दिल्ली में हेडक्वार्टर, और चौदह लाख लोग हैं जो कि रेलवेज में काम करते हैं। सेवेंटी टू थाउजेंड करोड़ रुपए का बजट है। इसके अलावा विनय कुमार त्रिपाठी जी दोस्तों अभी सीईओ और चेयरमैन है जो कि रेलवे बोर्ड के बने हैं, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि है फर्स्ट मैग्नेटिक फील्ड है जो कि किसी एक्सोप्लैनेट के ऊपर पता करी गई है। रिसेंटली एक एस्ट्रोनॉमर की जो टीम थी उन्होंने क्या किया, हबल स्पेस टेलीस्कोप से डाटा लिया है और मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताया है। एक हमारे सोलर सिस्टम के बाहर जो प्लैनेट होते हैं उनको हम लोग एक्सोप्लैनेट कहते हैं, तो वहां पर भी मतलब मैग्नेटिक फील्ड देखने को मिली है। एक्चुअली क्या होता है कि जो आपका एटमॉस्फेयर है ना उसको प्रोटेक्ट करने के अंदर मैग्नेटिक फील्ड है जो कि बहुत काम आती है। तो एक जर्नल है नेचर एस्ट्रोनॉमी, वहां पे इसके बारे में पब्लिशमेंट है जो कि किया गया है, ठीक है। तो चार्ज कार्बन पार्टिकल्स के बारे में पता किया गया और ये कई सारे एक्सोप्लैनेट के ऊपर जो है पता करे गए हैं। मतलब कैसे दूसरी दुनिया जो है वो नजर आती है, क्या एलियंस कौन से एटमॉस्फेयर में रहते होंगे या कौन सी जगह पे रहते होंगे, तो इन सारी चीजों के बारे में रिसर्च करने को लेकर ये काफी इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है जो कि मानी जाती है, ठीक है गाइस। तो H A T P eleven B करके एक एक्सोप्लैनेट है, उसके ऊपर ये काम है जो कि किया गया। नेपट्यून जो है ना उसके साइज का प्लेनेट है, हमारे यहाँ से एक सौ तेईस लाइट ईयर दूर है हमारे यहाँ से। ओके, अल्ट्रावायलेट लाइट स्पेक्ट्रम से हमने इसके बारे में पता किया है। पहली बार जो हमारे सोलर सिस्टम के, देखो भाई हमारे जैसे आपका रूम है, इस रूम के अंदर एक ये पेन है, ये पेन की डायरेक्शन मान लो, यहाँ पे आपका सन है और ये आपके सारे प्लैनेट्स हैं। अब सोचिए आपके रूम के अंदर लाखों ऐसे पेन है जो कि घूम रहे हैं, करोड़ों ऐसे पेन घूम रहे हैं। तो इसी तरीके का हमारा यूनिवर्स है। हमारे यूनिवर्स का पॉइंट वन परसेंट भी नहीं है अगर हम हमारे सोलर सिस्टम के बारे में बात करें तो। हमारे सोलर सिस्टम का मतलब है हमारा सन जो कि एक स्टार है और उसके आसपास के जो आठ प्लेनेट है उन सबको मिला के बता रहा हूँ। ऐसे पता नहीं ऐसे करोड़ों गैलेक्सीज हैं, हमारी एक गैलेक्सी जैसी मिल्की वे जैसी, उसके अंदर करोड़ों प्लैनेट्स हैं। हमें नहीं पता कि कौन कहाँ पर रहता है, कौन कैसे लोग कहाँ पर मिलेंगे। मतलब बहुत सारी ऐसी पॉसिबिलिटीज है कि हमसे एडवांस, हमसे अंडर डेवलप बहुत सारी सिविलाइजेशन या बहुत सारे प्लैनेट्स पे ऊपर लोग हैं जो कि रहते होंगे। ओके, लेकिन हम लोग हमारी साइंस कभी भी इतने आगे तक नहीं पहुंच पाएगी। हम लोग तो हमारे सोलर सिस्टम के बारे में भी अभी प्रॉपर रिसर्च नहीं कर पाए। तो फर्स्ट कंफर्म एक्सोप्लैनेट जो है वो 1992 के अंदर पता किया गया था। ओके, अभी टोटल मिला के अगर आप देखोगे ना हमारे सोलर सिस्टम के बाहर जो हमने प्लैनेट के बारे में पता किया है तो ऐसे साढ़े चार पांच हजार हमने ऐसे प्लैनेट के बारे में पता किया है। ओके, और ऐसे तीन साढ़े तीन हजार सिस्टम भी है। ठीक है गाइज, और ऐसे 807 सिस्टम है जहां पे एक से ज्यादा प्लैनेट हमको देखने को मिलता है। अब उन प्लैनेट के ऊपर क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, उनके बारे में भी हमें ज्यादा जानकारी नहीं है। और इसलिए 2019 में नोबेल प्राइज भी मिला था इसकी डिस्कवरी करने को लेकर। ओके गाइज, तो कुछ तरीके होते हैं, एक तो होता है ट्रांजिट फोटोमेट्री, एक होता है डोपलर स्पेक्ट्रोस्कोपी। ये कुछ तरीके होते हैं जिससे हम लोग एक्सोप्लैनेट को पता करते हैं। ठीक है गाइज, 85% जो एक्सोप्लैनेट्स होते हैं वो टाइडल लॉकिंग जोन के इनसाइड है जो कि देखने को मिलते हैं। ये आप एक वीडियो देख सकते हो, इसके अंदर भी काफी अच्छी तरीके से पूरी जानकारी है जो कि दी गई है। और ज्योग्राफी का वीडियो है, नेशनल ज्योग्राफी का काफी अच्छा वीडियो है, तीन मिनट का है। ये देखिए, ये सन है जाता है। ठीक है गाइस, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं इंडोनेशिया को लेकर। इंडोनेशिया ने दोस्तों आरसीईपी के ऊपर अपना स्टैंड है जो कि क्लियर कर दिया है और ये बोल दिया है कि भाई हम आरसीईपी से एग्री हैं और हम उसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक है गाइस, यहाँ पे देखिए ट्रेड मिनिस्टर जो है दोस्तों इंडिया के, ठीक है, यहाँ पे इंडोनेशिया के हैं ये ट्रेड मिनिस्टर जो इंडोनेशिया के हैं मोहम्मद लुफ्ती, उन्होंने दोस्तों प्रेजेंट करी वहां पे इंडोनेशिया के लेजिस्लेटिव असेंबली में और बोला कि आरसीईपी को हम लोग जो है वो एग्री करते हैं और इसके ऊपर काम करने को रेडी हो जाएंगे। देखिए आरसीईपी एक regional comprehensive economic trade agreement है जिसके तहत क्या होता है कि एक दूसरे देश अपने क्रॉस बॉर्डर सामान को बेचना खरीदने को लेकर टैक्सेस को कम करते हैं या बहुत कम कर या उसको बहुत ही रिड्यूस करते हैं, मिनिमलिस्टिक। इससे जो डेवलपिंग कंट्रीज है उनको फायदा भी है, नुकसान भी है। हम भी इस आरसीईपी के अंदर इंक्लूड हो रहे थे, 2011 में हमारी बातचीत स्टार्ट हुई थी, लेकिन हमारे यहाँ पे ऑलरेडी चाइनीज इतने ज़्यादा आइटम आते हैं, हम उनके ऊपर टैक्सेस बढ़ा के रखते हैं, उनके ऊपर है ना एंटी एंटी डंपिंग ड्यूटी भी लगाते हैं, लेकिन उसके बाद में भी चाइनीज आइटम का यहाँ पे बम्बार्डमेंट है। अगर हमने टैक्सेस कम कर दिए तो सोचिए चाइनीज कितने ज़्यादा हमारे यहाँ ऊपर हावी हो जाएंगे। इसीलिए हमने इस वाले पूरे पैक्ट से हाथ जोड़ लिया और प्यार मोहब्बत से मना कर दिया।
ठीक है गाइज, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और रीजनल सप्लाई चेन को इंप्रूव करना, इकोनॉमिक पार्टनरशिप को इंप्रूव करने के लिए इसको स्टार्ट किया गया है आरसीईपी को। ये एक एशिया पैसिफिक नेशन का एग्रीमेंट है जिसमें Australia, Brunei, China, Cambodia, Japan, Indonesia, ये सारे के सारे कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगे। इंडिया और यूएसए आरसीईपी का पार्ट है जो कि नहीं है। 15 मेंबर की जो ग्रुपिंग है ये सारी, इसमें दुनिया के 30% पॉपुलेशन, 30% जीडीपी आपको देखने को मिलेगी। वर्ल्ड का लार्जेस्ट ट्रेड ब्लॉक है जो कि आज तक का ये बना है। इसका एम क्या है कि भाई आपस में टैरिफ जो है उसको रिड्यूस करना, ओके, और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना, साथ में कॉस्ट जो होती है किसी भी चीज की, किसी भी कंपनी के काम करने के प्रोडक्ट की, उसको रिड्यूस करना। ये दो मेजर एम थे इसके। ओके, सिंगापुर में 2018 में मीटिंग भी हुई थी, लेकिन हमने इसको ज्वाइन नहीं किया क्योंकि हम लोग यहाँ पे चाइनीज गुड से वैसे ही परेशान हैं और ट्रेड बैलेंस है जो कि इम्बैलेंस है जो कि हमारे यहाँ पे हो सकता है। 2012 में हमने इसकी बात स्टार्ट करी, हमने काफी नेगोशिएशन भी किया, लेकिन जो नेगोशिएशन थे वो हमारे टर्म्स में नहीं हो रहे थे, है ना। हम चाहते थे एक लिमिट लगे, लेकिन वो यहाँ पे बाकी देश उससे एग्री नहीं थे, तो हमने इससे टाटा बाय बाय कर दिया। ठीक है गाइज, आगे बात करते हैं टाइगर डेथ को लेके। 2021 में दोस्तों 126 टाइगर की डेथ है जो कि हमारे देश में हुई है। मध्य प्रदेश में रिसेंटली 44 टोटल डेथ है जो कि देखने को मिली। इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है कि इसका कॉज क्या है, किस कारण से जो है ये डेथ है जो कि देखने को मिली। कई लोगों का कहना है कि भाई पॉइजन की वजह से जो है इस टाइगर की मृत्यु हुई है। सबसे ज्यादा टाइगर की डेथ जो है वो मध्य प्रदेश में और उसके बाद महाराष्ट्र, उसके बाद में कर्नाटका में देखने को मिलती है। हमारे देश में दोस्तों दुनिया के 70% टाइगर देखने को मिलते हैं। 3000 के आसपास नंबर है, ज्यादा बल्कि 3300 के आसपास है जो कि पहुंच गया है। 2014 में ये सिर्फ 2200 के आसपास था। ओके, और ज्यादातर जो डेथ मानी जाती है वो आ, कई जगह ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है, आ, बिजली की वजह से, ठीक है, इनकी वजह से भी काफी सारी डेथ है जो कि यहाँ पे बताई गई है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो काफी दुनिया में 4000 के आसपास आपको टोटल टाइगर है जो कि देखने को मिलेंगे। आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर एंडेंजर्ड वाली कैटेगरी में इसको डाला गया है। Okay guys, largest population tiger की हमारे देश में ही है। ये अभी 2014 तक का ही है, अगर आप लेटेस्ट का देखोगे तो आपको और काफी अच्छा 3300 के आसपास है जो कि देखने को मिलेंगे। हमने एक एम स्ट्रिप नाम की मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च करी थी जिसमें हमने इनको ट्रैक किया था और जियो टैग इमेजेस है जो कि हम लोग अपलोड कर रहे थे। 14,000 के आसपास कैमरे लगाए गए 2018 के अंदर भी पता करने को लेकर, है ना। तो काफी अमेजिंग चीजें हैं जो कि देखने को मिली। सबसे ज्यादा जो डेथ बताई जाती है वो है दोस्तों नेचुरल डेथ। नेचुरल डेथ 55% कारण है जो कि बताया गया। पॉन्चिंग जो है वो 22% है उसके बाद में, ठीक है। चलो, इसके अलावा तो कुछ और इंपॉर्टेंट नहीं है। और मध्य प्रदेश में आपको सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है जो कि देखने को मिलेगी। उसके अलावा आसपास के बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, यहाँ पे भी थोड़े बहुत टाइगर की पॉपुलेशन है जो कि देखने को मिलती है।
ठीक है गाइस, चलिए 1973 के अंदर प्रोजेक्ट टाइगर इंदिरा गांधी जी के द्वारा है जो कि अनाउंस किया गया था इसको प्रोटेक्ट करने को लेकर। आगे बात करें current affairs शॉर्ट्स में, तो सबसे पहले एसबीआई दोस्तों नियर बाय 10% स्टेक अक्वायर कर रहा है gift IFSC based clearing corporation के। तो एक इंटरनेशनल क्लियरिंग कॉर्पोरेशन एक कंपनी है, उसके 10% के आसपास स्टेक है जो कि एसबीआई bank है जो कि ले रहा है। गिफ्ट सिटी के अंदर ये देखने को मिलता है मतलब। ओके गाइज, चलो आगे बात करते हैं। और ये जो कंपनी है वो क्या करती है, क्लियरिंग और सेटलमेंट का काम करती है, रिस्क मैनेजमेंट का काम करती है, है ना। चलो अनुपम रे जो है वो इंडिया के न्यू एम्बेसडर बने यूएन कॉन्फ्रेंस के डिसआर्मामेंट को लेकर। ठीक है, तो हथियारों को दुनिया में कम करना उसको डिसआर्मामेंट कहते हैं, जो जेनेवा में है। तो यूएन कॉन्फ्रेंस में इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है जो कि यूएन के अंदर बने हैं। 1994 के आईएफएस ऑफिसर है, करंटली जो है एमबीए के अंदर ज्वाइंट सेक्रेटरी के तौर पर दिल्ली में काम कर रहे हैं। चलिए जसप्रीत बुमराह दोस्तों 100 टेस्ट विकेट है जो कि इन्होंने ले लिया, और वो भी मात्र 22 टेस्ट मैचेस के अंदर। ओके चलिए 28 साल के हैं, 105 मैचेस विकेट इन्होंने ले लिए हैं और 2018 के अंदर डेब्यू है जो कि इन्होंने किया था। मोहम्मद सामी दोस्तों 11वें इंडियन बॉलर बन चुके हैं जिन्होंने 200 विकेट लिए टेस्ट क्रिकेट के अंदर। ओके आप देख सकते हो कपिल अनिल कुंबले जो है सबसे ज्यादा टेस्ट विकेट लेने वाले हमारे बॉलर हैं, छह सौ उनतीस। सेकंड पे कपिल देव है, थर्ड पे अश्विन पहुंच चुके हैं। फिर आते हैं आपके हरभजन, जहीर खान, ईशांत शर्मा, बेदी, चंद्रशेखर, जवागल श्रीनाथ, जडेजा, रविंद्र जडेजा, क्या बात है, 232 विकेट। उसके बाद में सामी 200 विकेट। ओके तो ये सारे टेस्ट के विकेट्स हैं। इसके अलावा all India coordinated research project, okay तो एक ये पोल्ट्री ब्रीडिंग प्रोजेक्ट है केरला के वेटनरी यूनिवर्सिटी के अंदर, उसको नेशनल ब्रीड कंजर्वेशन अवार्ड है जो कि मिला है। अब देखो क्या है कि किन चीजों की कितनी ब्रीडिंग कहां पर और कैसी कंडीशन में किसकी होनी चाहिए उसके ऊपर काम है जो कि इस यूनिवर्सिटी में होता है, Kerala veterinary and animal science university में होता है। तो यहाँ पे all India coordinated research project है एक इनका, उसको यहाँ पे नेशनल ब्रीड कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, छोटी सी बात है, इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। रशिया ने first versatile nuclear powered ice breaker जो है वो लॉन्च किया है और इंडिया के आर्टिक प्लान्स को मदद करने के लिए भी यहाँ पे अवेलेबल करवाया है। ओके गाइस, इसका नाम है सिबिर प्रोजेक्ट double two double two zero, एक versatile nuclear powered ice breaker है, मतलब न्यूक्लियर पावर से इसको एनर्जी मिलती है और आइस को ब्रेक करते हुए आगे की तरफ जाता है, अपनी जगह बनाता है। तो सिबिर इसका नाम है। ये हमारे जो प्रोजेक्ट है ना इंडियन आर्टिक प्लान्स के अंदर, उसके अंदर मदद करेगा हमारी। ठीक है, आगे बात करें आज के दिन के इतिहास की, तो 1948 में उड़ीसा प्रोविंस जो है वो इंडिया में आया। 48 के अंदर ही पार्टीशन के बाद में भारत ने मना कर दिया पाकिस्तान को 55 करोड़ रुपए देने से। क्यों? क्योंकि जब हमने पहले 25 करोड़ रुपए, 20 करोड़ रुपए, 75 करोड़, देखो हुआ क्या था कि जब इंडिया पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था ना, तो हर चीज का डिवीजन हुआ था, चाहे वो चम्मच हो, पन्ने हो, पेपर हो, हर चीज, चाहे बर्तन हो, कुछ भी हो, 80-20 के अंदर पार्टीशन हुआ था। ओके, अब भारत को 75 करोड़ रुपए देने थे पाकिस्तान को। अब इस हिसाब से पाकिस्तान को भी भारत को 300 करोड़ रुपए देने थे, क्योंकि हर चीज का रेशियो होगा तो ये भी रेशियो होगा। तो यहाँ पे बर्डन जो था वो पाकिस्तान के ऊपर था ज्यादा। पाकिस्तान ने बोला देखो भाई मेरे पास तो 300 करोड़ है नहीं, मैं दे दूंगा बाद में, लेकिन अभी मेरे को एक बार के लिए 75 करोड़ रुपए 80 करोड़ रुपए की मदद दी जाए ताकि हम लोग देश चला सके। हमारा बहुत ही पुअर कंडीशन थी, बहुत ही खराब थी। गांधी जी ने भी बोला नेहरू जी को चलो ठीक है यार थोड़ी सी मदद कर दो, दे दो उनको पैसे वैसे। नेहरू जी ने पहली इंस्टॉलमेंट रिलीज कर दी 20 करोड़ की, 20 करोड़ की इंस्टॉलमेंट रिलीज थी पाकिस्तान की। वैसे ही आदत तो खराब है ही, देश के डेवलपमेंट के बजाय इसने मिलिट्री यूज करके कश्मीर पे अटैक कर दिया पैसों से। नेहरू जी का दिमाग खराब हुआ, पटे, पटेल जी का दिमाग खराब हुआ, गांधी जी का भी दिमाग खराब हुआ कि यार ये क्या तरीका हुआ। सेकंड इंस्टॉलमेंट नेहरू जी ने देने से मना कर दिया कि तुम्हारा जो मन है वो कर लो, हम तो आप पैसा तुम्हें देते ही नहीं है, ठीक है। अब इसके अंदर आती है, ये तो थी यहां तक की बात। अब इसके आगे आती है दोस्तों जो कि चलते हैं फेक प्रोपेगेंडाज। अब इसके अंदर जो रियल बात थी वो आगे गांधी जी ने 48 के अंदर क्या किया था, दंगे फसाद भी हो गए थे देश में। तो गांधी जी ने दोस्तों क्या किया, फास्ट किया था ताकि देश में हिंदू मुस्लिम जो है वो दंगे फसाद बंद हो, जो इतने ज्यादा हीनियस क्राइम हो रहे थे वो रोके जाए। ओके, कई लोगों ने उसको रिलेट कर दिया गांधी जी के जो ये फास्ट था, जो उन्होंने हंगर हंगर पे जो बैठे थे अपने भूख हड़ताल के ऊपर, तो उनको रिलेट कर दिया कि पाकिस्तान को और पैसा देने के लिए गांधी जी ने जो है वो नेहरू जी के खिलाफ जो है वो ये धरना दिया था या फिर वो फास्ट पे बैठे थे। तो अगर आप कोई भी खोलोगे ना, फेक आर्टिकल्स खोलोगे, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी या कोरा के ऊपर खोलोगे, तो आपको एक दूसरी वाली स्टोरी बहुत प्रचलित मिलेगी और इसमें लोग भयंकर बिलीव करते हैं। होता है ना इंसान का जिस चीज़ से थोड़ा सा भी आइडियोलॉजी मैच करे तुरंत बिलीव कर लेता है उस बात पे। तो ये वाली सेकंड वाली जो है वो बहुत ज़्यादा फेमस है। बाकी जो रियलिटी है, जो एविडेंसेज है, जो उस टाइम के प्रूफ है, वो सभी दोस्तों गांधी जी के हंगर स्ट्राइक दुनिया को पता है कोने कोने में उस टाइम पे हिंदू मुस्लिम यूनिटी को लेकर थी, ठीक है। ये हो गई बात। 1999 के अंदर दोस्तों यूरो जो है वो एक ऑफिशियल करेंसी 11 कंट्रीज की बनाता है, आपको मालूम है ना। यूरो जो करेंसी वो बहुत लेट आई है, यूरोपियन यूनियन ने खुद की करेंसी लॉन्च करी थी यूरो। ओके, इसके अलावा रिपब्लिक ऑफ चाइना का फॉर्मेशन हुआ 1912 के अंदर, ठीक है गाइज। और ठीक है, ये हो गया बात। वोकैबुलरीज की बात करें तो इम्बाइब, इम्बाइब का मतलब क्या होता है? ओके, ये किसी चीज को ग्रहण करना, किसी भी चीज को अक्वायर करना। असिमुलेट बहुत अच्छा वर्ड है यहाँ पे, पेपर में आता है कई बार। नेक्स्ट है ओवरहॉल, यानी कि मरम्मत करना, किसी भी चीज को कंप्लीट करना, फिक्स करना। ओके, स्क्विजी का मतलब होता है कि कोई भी चीज जो कि बहुत ही सॉफ्ट होती है उसको अपन कहते हैं, है ना। और प्रोप्राइटी का मतलब है कि कोई भी कंडीशन जो कि आप राइट होते हो, अप्रोप्रिएट होते हो, तो आप लोग उसको प्रोप्राइटी भी कहते हैं, मतलब, है ना, करेक्टनेस। ओपेसिटी का मतलब है अनक्लियर कोई चीज होती है उसको कहते हैं। यहाँ पे ओपेकनेस बहुत अच्छा वर्ड है, ऑब्स्क्योरिटी बहुत अच्छा वर्ड है। साथ में क्वेस्ट का मतलब होता है तलाशना, हंट करना किसी भी चीज को, है ना। परसुइट यहाँ पे बहुत अच्छा वर्ड है, परसुइट ऑफ हैप्पीनेस बोलते हैं ना, यानी कि खुशी की तलाश करना। आगे बात करते हैं फन फैक्ट के बारे में। देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, कितना ज्यादा टेक्नोलॉजी, साइंस और आपको अपग्रेड होना कितना जरूरी है, उसका एक एग्जाम्पल है बहुत बढ़िया।
आपके सामने में 2009 के अंदर जब मूवी शूट होता था या कुछ भी शूट होता था, वेडिंग शूट होता था, तो इस तरीके से पायलट, हेलीकॉप्टर और कैमरामैन हुआ करता था। 2019, 10 साल आते आते दोस्तों इस भाई साहब, चड्डे वाले भाई साहब ने भी नौकरी खो दी, यहाँ पे जो पायलट है उन्होंने भी नौकरी खो दी, और ये जो हेलीकॉप्टर था उसने भी नौकरी खो दी। ओके, तो अपग्रेड करना अपने आप को बहुत जरूरी है। तो टेक्नोलॉजी हो, साइंस हो, अच्छी किताबें पढ़ो, अपने स्किल्स को इंप्रूव करने की कोशिश करो। हो सकता है कि आप जो स्किल इंप्रूव कर रहे हो आज अपना एक एक घंटा देके, हो सकता है वही आपका करियर, वही आपका बिजनेस बन जाए आने वाले टाइम पे। तो थोड़ा सा अपने आप को टाइम दो, दुनिया के लिए रेलिवेंट बनने की कोशिश करो। आप प्रिपरेशन कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, आप गवर्नमेंट जॉब लगोगे, लेकिन फिर भी कोशिश करो गवर्नमेंट जॉब के साथ में कि भी कि अपने आप को अपग्रेड करो, कुछ क्वालिटीज अपने अंदर लेके आओ जिससे आप ये बोल सको कि ये काम है जो कि मुझे बहुत अच्छे से आता है। अभी मुझे मालूम है 99% अगर यहाँ पे वो स्टूडेंट है जिनसे मैं पूछूं ना कि चलो ठीक है बताओ प्रिपरेशन के अलावा क्या तुम्हारे में, तुम्हें क्या आता है, तो 99% बच्चों को ये भी नहीं पता होगा कि हमें क्या आता है। वी आर नोवेयर, मतलब हम लोग कहीं रेलिवेंट बन ही नहीं पा रहे हैं। तो ये जरूरी है कि आप अपनी क्वालिटीज, अपने स्किल को इंप्रूव करो। अरे भाई अच्छी पीपीटी बनाना भी सीख लोगे ना जीवन के अंदर, अच्छा कंटेंट, अच्छी पीपीटी, तब भी आपको एक अच्छी जॉब मिल जाएगी पार्ट टाइम के लिए। उससे आप क्या कर सकते हो, सपोर्ट कर सकते हो अपने फ्यूचर स्टडीज को, या फिर आगे बढ़ सकते हो। तो अपनी चीजों को इंप्रूव करो, एक एक चीजें अपने अंदर इनबिल्ड करो। चलिए आगे बात करते हैं, 1 से लेकर 3 जनवरी के बीच में आपको मिल रहा है 22% एक्स्ट्रा डिस्काउंट Unacademy के ऊपर। और 5 तारीख से कोर्स हो रहे हैं लॉन्च है, जहां पे ssc के लिए शिप्रा मैम का, साहिल सर का, दीपक सर का और मेरा चारों कोर्स है जो कि लॉन्च हो रहे हैं। ये रेफरल कोड आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे ssc गोल सिलेक्ट करना है, आपका UPSC गोल है, आईआईटी है, जो भी है कर लीजिए। प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे 12 या 24 मंथ, और यहाँ पे BHU 10 है जो कि आपको लगाना है। ओके, और ये 5 तारीख से कोर्स लॉन्च हो रहा है, ज्वाइन कर लेना सुबह 10 बजे। ये एक बच्चे की एजुकेशन जो है वो जरूर स्पॉन्सर करिए। अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं तो 500 रुपए पर मंथ में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन एक बच्चे के जीवन है जो कि यहाँ पे बन जाएगा। आज का पहला सवाल है आपका, नेक्स्ट इंडिया के एम्बेसडर, ओके, मैक्सिको के कौन बने? पेपर में नहीं आएगा, छोड़ो इस क्वेश्चन को। नाइन टेन परसेंट स्टेक कौन से bank ने लिया इंटरनेशनल क्लियरिंग कॉर्पोरेशन के? 200 टेस्ट विकेट अभी रिसेंटली कौन से क्रिकेटर ने पूरे करे हैं? 100 टेस्ट विकेट कौन से क्रिकेटर ने पूरे करे हैं? प्रोजेक्ट टाइगर की लॉन्चिंग कब हुई थी? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं 9 बजे Unacademy के स्पेशल क्लास में। Thank you everyone, good bye.